Digital arrest का डर दिखाकर की दो करोड़ की ठगी। ये खबर थी 24 अप्रैल की और मामला था उज्जैन का। डिजिटल अरेस्ट के जरिए ऑनलाइन ठगी करने वाले दो आरोपी गिरफ्तार। देश भर में सैकड़ों लोगों से की थी लाखों रुपए की ठगी। ये खबर थी 5 जुलाई की, मामला था इंदौर का। उज्जैन में रिटायर्ड बैंक अधिकारी से 50 लाख की ठगी, सीबीआई बनकर धमकाया और मोबाइल पर भेजा अरेस्ट लेटर। ये मामला है 10 अगस्त का। एक कॉल से चली गई जमा पूंजी, खबर है 11 अगस्त की और यह मामला भी है इंदौर का। तो इन सब खबरों में क्या कॉमन है? Digital arrest, cyber crime. पिछले कुछ समय से मध्य प्रदेश में ऐसे मामले बढ़ गए हैं। पीड़ितों के पास फोन आता है, उनके खिलाफ कोई बड़ी शिकायत होने की बात कही जाती है, उसके बाद संबंधित व्यक्ति को डिजिटल अरेस्ट किए जाने की बात कही जाती है। बस फिर क्या, भोली भाली जनता इतने में डर जाती है और उनके साथ होता है लाखों का फ्रॉड। नमस्कार, मेरा नाम है कनुप्रिया सत्तन और आप देख रहे हैं Amar Ujala. अगर हम बात करते हैं 10 और 11 अगस्त की, तो इंदौर और उज्जैन जिले में दो बैंक मैनेजर ठगी का शिकार हो गए। शातिर ठगों ने उन्हें मनी लॉन्ड्रिंग का डर दिखाया और डिजिटल अरेस्ट किया, 90 लाख रुपए ठग लिए। तो अब यह भी जान लेते हैं कि आखिर डिजिटल अरेस्ट है क्या। मध्य प्रदेश में डिजिटल अरेस्ट के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। डिजिटल अरेस्ट का मतलब होता है किसी को फोन या अन्य डिजिटल माध्यमों से बंदी बना लेना, इतना डरा देना कि वह कहीं पर भी बात ना कर सके। इस दौरान Cyber fraud करने वालों को अपना पैसा भी दे दे और ठगी का शिकार बन जाए। इंदौर समेत दुनिया भर में डिजिटल अरेस्ट के मामलों में पिछले दो से तीन साल के दौरान तेजी से इजाफा देखा गया। इस सप्ताह इंदौर और उज्जैन में डिजिटल अरेस्ट के दो मामलों में अपराधियों ने 90 लाख रुपए लूट लिए। दोनों ही मामलों में एक ही जैसे अपराध का पैटर्न देखा गया। एक तरह के फोन कई लोगों को आ रहे हैं। पुलिस का कहना है कि जागरूकता ही एकमात्र विकल्प है। जितना जागरूक रहेंगे उतना बचे रहेंगे। बदमाशों ने खुद को सीबीआई अफसर बताकर एक रिटायर्ड बैंक अधिकारी राकेश कुमार जैन से इक्यावन लाख रुपए से ज्यादा की ऑनलाइन ठगी की। आरोपियों ने उन्हें मनी लॉन्ड्रिंग में फंसाने की धमकी दी, साथ ही सुप्रीम कोर्ट का डर भी बताया। अधिकारी को गिरफ्तारी का डर दिखाकर दो दिन तक घर में ही डिजिटल अरेस्ट किया गया। पचास लाख इकहत्तर हजार रुपए ऑनलाइन ट्रांसफर करवा दिए गए। धोखाधड़ी का शक होने पर बुजुर्ग रिटायर्ड अधिकारी ने शनिवार को माधवनगर थाने में एफआईआर दर्ज कराई।
राकेश कुमार जैन एसबीआई बैंक में मैनेजर के पद से रिटायर हुए। उनकी पत्नी उनके साथ रहती है, दो बेटे हैं, लेकिन उज्जैन के बाहर जॉब करते हैं। ऐसे में वो जब डिजिटल अरेस्ट हुए तो किसी को इस बारे में बता नहीं सके और 50 लाख से ज्यादा गंवा दिए। दूसरी खबर महालक्ष्मी नगर की, जहां महालक्ष्मी नगर में रहने वाले एक रिटायर्ड बैंक अधिकारी राकेश कुमार गोयल के साथ भी यही सनसनीखेज ठगी का मामला सामने आया। बदमाशों ने उन्हें भी डिजिटल तरीके से गिरफ्तार करने का झांसा दिया। उनसे लगभग 40 लाख रुपए की ठगी की गई। पुलिस के अनुसार घटना 11 जुलाई की है। केस दर्ज करवाया गया। राकेश कुमार गोयल को एक फोन आता है जिसमें वो खुद को मुंबई के अंधेरी थाने का जवान बताता है। उस व्यक्ति ने उन्हें बताया कि उनके खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का वारंट जारी हुआ है। इसके बाद बदमाशों ने उन्हें डराते हुए पैसे ट्रांसफर करवा लिए। राज्य साइबर सेल में पुलिस अधीक्षक जितेंद्र सिंह ने Amar Ujala से खास बातचीत की। जब हमने उनसे जानने की कोशिश की कि आखिर ये मामले क्यों बढ़ रहे हैं, डिजिटल अरेस्ट है क्या, तो उन्होंने बताया कि डिजिटल अरेस्ट के तीन ही प्रमुख कारण हैं जो अब तक सामने आए हैं। पहला है डर, दूसरा है लालच और तीसरा लापरवाही। उन्होंने तीनों कारणों को विस्तार से भी समझाया। डर, फोन आता है, आपके बेटे को ड्रग्स के मामले में पकड़ लिया गया है, टीआई आपसे बात करेंगे। एक व्यक्ति फर्जी टीआई बनकर बात करता है और पैसों की डिमांड करता है। लोग पैसे ट्रांसफर कर देते हैं क्योंकि डर था। लालच, शेयर बाजार, क्रिप्टो करेंसी निवेश के नाम पर लालच दिया जाता है। बताया जाता है रकम दोगुनी हो जाएगी। लोग बिना जानकारी के पैसे लगा देते हैं और नुकसान हो जाता है। सबसे अहम लापरवाही। लोगों को आज भी डिजिटल के बारे में बुनियादी जानकारी नहीं है। जिस फोन के साथ आप दिन भर काम कर रहे हैं उसके सही उपयोग से अब भी लोग अनभिज्ञ हैं। पूरा डेटा फोन में रखते हैं, आपके आईडी, पासवर्ड सब चुराए जा सकते हैं। बिना सोचे समझे लोग आज भी क्यूआर कोड स्कैन कर देते हैं और उनका अकाउंट खाली हो जाता है। दो लाख से अधिक के फ्रॉड के 50 मामले अब तक दर्ज हुए हैं। जितेंद्र सिंह ने बताया कि 2 लाख रुपए से अधिक के फ्रॉड के 2023 में 50 मामले दर्ज हुए हैं। इस साल भी अभी तक 25 केस दर्ज किए जा चुके हैं। साइबर सेल में 2 लाख रुपए से अधिक के मामलों को देखा जाता है। तुरंत शिकायत करने से पैसा मिलने की उम्मीद रहती है। जितेंद्र सिंह ने आगे ये भी कहा कि पुलिस में शिकायत करने से पैसा वापस मिल जाने की उम्मीद होती है, लेकिन शिकायत तुरंत होनी चाहिए। भारत के बैंक अकाउंट में ही अधिकतर मामलों का पैसा रहता है। यदि पीड़ित तुरंत शिकायत कर दे तो पैसे को बैंक से निकलने से रोका जा सकता है। ठगी से बचने के लिए क्या करें? इस तरह की किसी भी घटना पर तुरंत 193 ज़ीरो यानी कि 1930 पर फोन किया जा सकता है। यह साइबर क्राइम का नेशनल हेल्पलाइन नंबर है। इसके बाद पास के पुलिस स्टेशन में जाकर अपनी शिकायत दर्ज करवाएं। तो मध्य प्रदेश में लगातार बढ़ रहे डिजिटल अरेस्ट और साइबर क्राइम को रोकने के लिए सभी को जागरूक रहने की ज़रूरत है। आपको क्या लगता है, क्या आपके आसपास भी इस तरह के मामले किसी के साथ हुए हैं? क्या आप भी ऐसी घटना से अब तक सतर्क थे या अब भी अनभिज्ञ थे? इस खबर पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।